तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे इताची उचीहा के बारे में एक असल शिनोबी का परफेक्ट एक्जामपल है इताची उचीहा जिसने शिनोबी वर्ल्ड और अपने हिडन लीफ को वार से बचाने के लिए बहुत कुछ सैक्रिफाइस किया और अपनी जिन्देगी क हर एक पल अपने भाई और लीफ विलिज को बचाने के लिए जिया इताची ने अकात्सुकी भी सिर्फ इसलिए जोइन किया ताकि वो उसके बारे में जान सके और उसे हिडन लीफ विलिज पर अटैक करने से रोक सके इताची का सच और उसके मोटिफ उसके लाइफ के इताची न अपने चार साल की उमर में थर्ड ग्रेट शिनोवी वोर को फर्स्ट हैंड विटनेस किया जिसे देखने के बाद इताची को समझ आ गया था कि वोर में सिर्फ लोगों की जाने जाती है और इससे किसी की जिंदगी अच्छी नहीं होती है जिसके बाद इताची ये डिसाइड करता है कि वो एक ताकतवर निंजा बनेगा और शिनोवी वर्ल्ड में वार और वॉयलंस को खतम करेगा अपने पास साल की उमर में इताची सासके का बड़ा भाई बनता है और उसकी दोस्ती शिजुई उचीहा के साथ होती है दोनों एक साथ ट्रेनिंग करन लगती है नाइन टेल्स के अटैक के दोरान इताची सासके के साथ घर पर अकेला होता है मिकोतों को बचाते हुए वो लोग सेफटी की तरफ जाते हैं नाइन टेल्स के अटैक के बाद लीव विलेज के लीडर्स को लगता है कि इस अटैक के पीछे उचीहा क्लैन वाले हो स वह सब्चेक्ट्स में टॉप करता है, और सब्ची टेक्निक्स को भी बहुत जल्दी सीखता है, जो भी उसे सिखाया जाता, जिसकी वज़य से सभी उसकी बहुत तारीफ करते हैं। और इसी के साथ इताची को उसके जनरेशन का बेस्ट निंजा भी मान लिया गया। इताची का टैलेंट गेनी लेवल से ज्यादा हो चुका था इसलिए अकैडमी हेट्स इताची के जल्दी ग्रेजुएशन इक्साम देने के लिए मान जाते हैं जिस दिन इताची graduate करता है उस दिन उसे डांजो अप्रोच करता है और उसके सोच की तारीफ करता है इताची के फादर उसे नागा श्राइन के बेस्मेंट में क्लैन मीटिंग को अटेंड करने देते हैं क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि अब उसे अपने क्लैन के हिस्ट्री के बारे में जानना चाहिए इताची शिनोबी वर्ल के हिस्ट्री के बारे में भी जानने लगता है टीम टू को जॉइन करने के बाद इताची अपने स्किल्स को और पर्फेक्ट बनाने के लिए ट्रेनिंग करने लगता है ताकि वो चुनिन एक्जाम्स पास कर सके ग्रेजुएशन के एक साल बाद इताची अपने निन्जूसु को फुली मास्टर कर चुका था इतना की जिसकी वज़े से उसके सारे मिशन्स उसके लिए आसान होने लगे टीम टू को अपने एनवल ट्रिप के दौरान एक मिशन मिलता है फायर दैम्यो को गाड करने का और उस दौरान इताची के सामने एक मास्क पहना आदमी सभी को उसके सामने मार देता है ये सब कुछ देखके इताची का शारिंगन अवेक हो जाता है इताची कुछ ही मैनों में अपने शारिंगन को भी मास्टर कर लेता है जिसके बाद वो चुनिन एक्जाम्स भी पास कर लेता है अपने 11 साल की उमर में इताची ओन्बू जॉइन करता है ककाशी के टीम में बिजी शेडियूल होते हुए भी इताची अपने छोटे भाई सासके के लिए हमेशा वक्त निकालता और सासके को ट्रेनिंग देता सासके इताची को अपने रोल मॉडल की तरह देखता था इताची के पैरन्स भी बहुत प्राउट फील करते थे क्योंकि सभी क्लैन के लोग इताची की तारीफ करते हैं उचिहा क्लैन के मेंबर्स हिडन लीफ पर अटैक करने के लिए कूर डेटा प्लैन करने लगते हैं और फुगाकू इताची को उनके लिए स्पाई बनने कहता है इताची समझ चुका था कि अपने क्लैन का साथ देने से गाउं फिर से बरबाद हो सकता है और फिर से वार शुरू हो सकती है जो की वो कभी नहीं चाता है कि ऐसा हो इसलिए इताची डबल एजेंट बन जाता है और अपने क्लैन के इस प्लैन के बारे में वो थर्ड होकागे और लीव विलेज के हैट्स को बता देता है इस होप में कि वो लोग कोई पीसफुल सॉल्यूशन निकाल लेंगे जिससे ऐसा कुछ ना हो डांजो उचिहा क्लैन पर पहले अटैक करने कहता है पर थर्ड होकागे सभी काउंसिल हैट्स से टाइम लेते है ताकि वो उचिहा क्लैन के हैट्स से बात कर सके और उन्हें ऐसा करने से रोक सके अपने क्लैन को धुका देने का दर्द इताची सिजुई के साथ शेयर करता है और वक्त के साथ इताची को रियलाइज होता है कि पीस अचीव करना इंपॉसिबल है शिजुई डांजो से कहता है कि वो अपने क्लैन वालों से बात करेगा और अगर वो नहीं माने तो वो क्लैन की लीडर्स को अपने गेंजूत्सू को तोमा सुकामी के जरिये उन्हें अटैक करने से रोक लेगा पर डांजो शिजुई की एक आँख छीन लेता है शिजुई अपने बचे हुए आँख के साथ इताची के पास आता है और इताची को अपनी दूसरी आँख दे देता है और उसे उचीहा नेम और लीफ विलेज को बचाने कहता है और फिर वो नाका रिवर में कूद जाता है अपने सामने शिजुई को सूसाइट करते हुए देखकर इताची की मांगे क्यों शारिंगन अवेक हो जाती है जिसके अगले दिन कुछ उचीहा मेंबर्स इताची पर शिजुई के गुम हो जाने पर शक करते हैं और इताची गुस्ते में उन पर अटेक करता है और वो उन्हें बड़े असानी से हरा देता है जिसके बाद इताची और उसके फैमली के बीच धरारा जाती है 12 साल की उमर में इताची का प्रोमोशन हो जाता है और वो अन्बू कैप्टन बन जाता है थर्ड हो कागे अब भी उचिहा क्लैन के साथ सब कुछ नेगोशियेट करना चाहता था पर डांजो शिमूरा इताची को दो आप्शन्स ओफर करता है कि होने वाली लड़ाई में अपने क्लैन के साथ वो छोटे भाई सासके को खोना चाहेगा या लड़ाई से पहले अपने क्लैन को खतम करके छोटे भाई को बचाना चाहेगा इताची अपने छोटे भाई को चुनता है और अपने क्लैन को मारने की जिम्मेदारी वो खुद अपने हातों लेता है ये decision लेने के बाद और ये समझने के बाद की Shizui उसके इस decision को oppose करता इताची guilty feel करने लगता है पर अपने पिता के कहे बात को याद करते हुए कि अपने जिन्दगी के फैसले किसी को करने मत देना इताची अपने चुने रास्ते पर आगे बढ़ने के लिए final preparations करने लगता है कि वो उस पर काफी दिनों से नजर रख रहा था और उसे पता है कि वो उचीहा कलान से बदला लेना चाता है जिसके लिए इताची उसे अपने साथ उचीहा कलान को मारने का मौका देता है इताची को भरोसा हो जाता है कि वो मास्क पहना आदमी मादारा उचीहा है इताची मादारा को वान भी करता है कि उसे क्लैन के सभी मेंबर्स को मारना है सिवाए उसके चोटे भाई सासके को छोड़ कर क्योंकि इताची को लगता है कि सासके को उचीहा क्लैन और शिनोबी वर्ल्ड के हिस्टरी के बारे में कुछ पता नहीं है तो उसे इन सब चीजों से दूर रखना ही बहतर है एक ही रात में इताची और मादारा क्लैन के सभी लोगों को मार देते हैं और इताची अपने पैरन्स को मारने के लिए खुद पहुचता है अपने बेटे के हाथों मरने से पहले फुगाकू और मीको तो इताची को बताते हैं कि वो लोग बहुत प्राउट फील करते हैं और जो रास्ता उसने चुना है वो बहुत ही मुश्किल होने वाला है फुगाकू इताची को उससे प्रामिस करने कहता है कि वो उनके मरने के बाद सासके का ध्यान रखेगा इताची को लगता है कि उसके इस किये की सजा उसे सिर्फ सासके ही दे सकता है और सासके से ऐसा करवाने के लिए इताची सासके के नजर में खुद को एक विलन बना लेता है और वो सासके को सुकुयोमी में डाल कर बार बार उसके पैरन्स की डेथ को दिखाता है सासके उससे ये सब करने की वज़ा पूछता है जिसके जवाब में इताची उसे कहता है कि उसने सासके से कभी प्यार नहीं किया और उसने ये सब कुछ सिर्फ खुद के पावर्स को टेस्ट करने के लिए किया इताची जाते जाते सासके से कहता है कि अगर कभी दुख और गुसे में उसे अपने क्लैन का बदला लेना रहा तो जब उसके पास मांगे क्यों शारिंगन आ जाए तब वो इताची को मारने आ सकता है तबी सासके का शारिंगन अवेक हो जाता है और सासके बेहोश हो जाता है ये देखकर इताची को रोना आ जाता है और वो वहाँ से चला जाता है जिसके बाद इताची अपने क्लोन को डांजो के पास भेशता है और उसे वॉन करता है कि अगर उसने सासके को चोट पहुचाने की कोशिच की तो वो कोनहा की सीक्रेट्स एनिमी विलेज को दे देगा ये रियलाइस करने के बाद की डांजो पर भरोसक नहीं किया जा सकता इताची विलेज छोड़ने से पहले थर्ड होकागे के पास जाता है और मिशन कंप्लीट करने का रिपोर्ट देता है जिसे सुनकर थर्ड होकागे बहुत डिसपॉइंट हो जाते हैं इताची थर्ड होकागे से सासके का खयाल रखने कहता है जिसके बाद इताची पबलिकली एक ट्रेटर बन जाता है और सीक्रेटली अपने मिशन के साथ अकासुकी जोइन करता है ताकि वो अकासुकी को लीफ विलेज पर मिशन पर जाते हैं मिशन कंप्लीट करने के बाद इताची और जूजो का पीछा यागुरा और उसके हंटर निन की तीम करती है इताची अपने अमतराजू से यागुरा को रोक लेता है पर इस दवरान जूजो की मौत हो जाती है औरोची मारू इताची के बॉड़ी पर कंट देता है जिससे वो इस से बाहर ना सके इताची और उची मारू से कहता है कि उसे और उची मारू और उसके एक्सपेरिमेंट्स से बहुत ही नफरत है इताची और उची मारू को मारने की कोशिश करता है पर काबू तो वहां आकर और उची मारू को बचा लेता है जूजो के र Stone Village जाता है देधारा को रिकूरूट करने के लिए देधारा इताची के गेंजूसू से बुरी तरह हार जाता है जिसके बाद देधारा अपने इस हार के लिए हमेशा शर्मिंदगी महसूस करता है और इताची से बदला लेने का सोचता है इताची हिडान के रिक्रूटमेंट के लिए भी जाता है पेन को औरोची मारू के हिडन लीफ पर किये अटैक के बारे में पता चलता है जिसके बाद इताची की समय के साथ हिडन लीफ जाता है ताकि वो इस अटैक के सच्चाई को जान सके पर उसका असल concern सासके रहता है एक time पर इताची को पता चलता है कि वो बीमार है पर medicine और willpower के साथ वो जिन्दा रहता है ताकि वो सासके के हाथों मर सके इताची और कीसा में leaf village पहुँचते हैं पर ककाशी इताची को पहचान लेता है वो आसुमा और कुरनाई को इताची के पीछे भेशता है इताची और कीसा में उन दोनों को एक isolated जगा तक पीछा करवाते हैं जिसके बाद वो लोग अपने identity को reveal करते हैं आसुमा और कुरनाई उन दोनों से लड़ते हैं और बुरी तरह से corner हो जाते हैं पर वक्त पे ककाशी वहाँ आके कुरनाई को इताची के अटैक से बचा लेता है जिसके बाद इताची और ककाशी अपने शारिंगन की मदद से लड़ते हैं इताची ककाशी को अपने गेंजुसू सुकुयोमी में डाल देता है जिससे ककाशी की हालत बहुत खराब हो जाती है इताची की समय को अटैक करने कहता है पर तभी माइट गाए आकर उन्हें बचा लेता है इताची ये बताते हुए कि हम यहाँ नाइन टेल्स के जिनजूरी की के लिए आये थे वो की समय के साथ नारूटो को ढूनने चला जाता है सासके को जब ये पता चलता है कि इताची नारूटो को ढून रहा है सासके इताची से पहले नारूटो के पास पहुँचने की कोशिश करता है इताची और की समय नारूटो के पास पहुँचते हैं ये जानते हुए कि नारूटो जिराय के साथ है। इताची एक सुन्दर लड़की को गेंजूसू में डालकर जिराय को उलजहाये रखता है। पर तभी वहां सासके आकर अपने चिदोरी से इताची पर अटैक करता है। पर इताची बड़े ही असानी से सासके के हाथ को पकड़ कर उसके अटैक को रोक लेता है। और उसका हाथ तोड़ देता है। और तभी वहां जिराय भी आ जाते हैं। इताची जिराय से फाइट नहीं करना चाता था। इसलिए वो सासके को सुकयोमी में डाल कर उसके पैरंस की डेथ को दिखा कर उसे बेहोश कर देता है जिराय अपने टोड माउट बाइंड समनिंग से इताची और किसमे को रोकने की खोशिश करता है पर इताची अमतराजू का यूज करके वहां से भाग जाता है वन टेल्स को सील करते हुए अकासुकी को पता चलता है कि कोनहा के निंजा उनकी तरफ आ रहे है और उन्हें उलजाय रखने के लिए किसमे टीम गाई के पास जाता है और इताची टीम सेवन के पास नागाटो अपने शेफ शिप्टिंग टेकनीक की मदद से इताची का बॉडी डबल बनाता है जिसे वो कंट्रोल करता है इताची नारूटो के ग्रोथ को देखकर इंप्रेस हो जाता है और नारूटो को गेंजूसू में डाल देता है और फिर वो नारूटो को डीमॉरलाइस करता है नारूटो के टीम मेट्स नारूटो को गेंजूत्सू से फ्री कर देते हैं जिसके बाद नारूटो अपने बीग बॉल रसेंगन से इताची के बॉड़ी डबल को हरा देता है पर वो उन्हें देर करवाने में सक्सेस्फुल रहते हैं कीसा में के फोर्ट टेल्स को पकड़ने के बाद अकासुकी उसे सील करते हैं इस दोरान उन्हें पता चलता है की सासके ने औरोची मारू के साथ धाई साल ट्रेनिंग करने के बाद होरोची मारू को मार दिया है और अब वो इताची को मारने के लिए आ रहा है फोर्ट टेल्स को सील करने के बाद देधरा और तोबी सासके को मारने के लिए जाते है जिसके बाद अकासुकी को उन तीनों के मरने का रिपोर्ट मिलता है जिसके बाद कीसा में इताची से कहता है कि अब वो आखरी उचिहा बचा है पर इताची उसे कहता है कि सास के अब भी जिन्दा है और अगर ऐसा कुछ होता है तो तो भी आखरी उचिहा बचेगा ये रियलाइस करने के बाद कि अब उसके पास ज्यादा वक्त नहीं बचा है इताची अपने एक क्लोन को नारूटो के पास भेजता है नारूटो इताची पर अटैक करता है पर इताची नारूटो से कहता है कि वो उससे बात करना चाता है इताची नारूटो से पूछता है कि सासके उसके लिए क्या माइने रखता है और अगर कभी सासके hidden leave village पर हमला करता है तब वो क्या करेगा जिसके जवाब में नारूटो कहता है कि सासके उसके भाई जैसा है और अगर सासके लीव विलेज पर अटैक करता है तब वो सासके को बीना मारे विलेज को बचाएगा नारूटो के जवाब से इंप्रेस होकर इताची नारूटो के साथ अपनी पावर शेयर करता है और उसके अंदर अपने एक रो को डाल देता है जो नारूटो की हेल्प करेगा सासके को रोकने में इताची का एक और क्लोन सासके के पास पहुंचता है सासके के स्किल्स को देखकर इताची मान लेता है कि सासके स्ट्रॉंग हो चुका है और वो उसे उचिया हाइड आउट पर बुलाता है टीम टाका उचिया हाई राउट पर पहुंचते हैं पर कीसा में आकर उन्हें रोक लेता है और कहता है कि सिर्फ सासके ही आगे जा सकता है सासके अपने टीम से वेट करने के लिए कहता है और आगे बढ़ता है इताची के पास पहुंचते ही सासके बिना वक्त गवाए इताची पर हमला करने लगता है पर फिर उसे पता चलता है कि वो इताची के गैंजूत्सू में है इताची सासके को मांगे क्यो शारिंगन और उसकी एबिलिटीज के बारे में बताता है कि मांगे कि उशारिंगन को ज़्यादा यूस करने से यूजर बलाइंड होने लगता है और इस से बचने के लिए यूजर अपने सिबलिंग के आँखों को ट्रांस्प्लेंट करके बच सकता है इताची सासके को मादारा के बारे में भी बताता है कि कैसे उसने अपने छोटे भाई के मौत के बाद उसकी आँखों को ट्रांस्प्लेंट करके इटर्नल मांगे कि उशारिंगन हासिल किया सासके इताची से पूछता है कि वो उसे ये सब क्यों बता रहा है जिसके जवाब में इताची कहता है कि वो सासके को मारने के बाद उसके आखों को खुद में ट्रांस्प्लेंट करके इटर्नल मांगे क्यो शारिंगन पाना चाता है पर उसे बहुत दुख है कि सासके ने अब तक मांगे क्यो शारिंगन हासिल नहीं किया है सासके खुद को इताची के गंजूसू से फ्री करता है जिसके बाद उनकी रियल फाइट शुरू होती है सासके और इताची ग्रेट फायर बॉल से एक दूसरे पर अटेक करते हैं इताची अपने अमतराजू से सासके पर अटेक करता है सासके इस से बच जाता है और Great Dragon Fire टेकनीक से अटेक करता है जिसे इताची बड़े असानी से अवाइट कर लेता है सासके इताची को बताता है कि वो इताची को टारगेट नहीं कर रहा था जिसके बाद सासके अपने सबसे पावफुल अटेक कीरिन से इताची पर हमला करता है सासके को लगता है कि वो जीत गया है पर इताची अपने सूजानों की मदद से बच जाता है सासके खुद को बचाने के लिए कर सील को एक्टिवेट करता है पर ज्यादा चाकरा ना होने के कारण औरोची मारू सासके की बाड़ी से बाहर आ जाता है इताची अपने सूजनों के स्वर्ड ओफ तोट्सूका से औरोची मारू को मार कर सील कर देता है और सासके को कर सील से आजाद कर देता है इताची धीरे धीरे लड़कडाते हुए सासके की तरफ आगे बढ़ता है और उसे कहता है कि अब वो उसके आँखों को पालेगा इताची खासने लगता है और उसके मुँ से खुन निकलने लगता है सासके के पास पहुँचते ही इताची उसके फोरेट पर पोक करता है और सासके के आँखों में अमतराजू को सील कर देता है सासके को बिना पता चले दिये ताकि वो तोबी से उसे बचा सके जिसके बाद इताची सासके से माफी मांगता है और कहता है कि अब सब खतम होता है और नीचे गिर जाता है परसास के स्माइल करता है क्यूंकि इताची को मार कर उसने अपना गोल पूरा कर लिया निंजा वॉर फोर में काभू तो इताची और अकासुकी के मेंबर्स को रियानिमेशन जूसू से जिन्दा करता है तोबी को वार में हेल्प करने के लिए फोर शिनोबी वार शुरू होता है री एनिमेटेट इताची नागाटो के साथ आगे बढ़ता है और वो लोग आपस में बात करते हैं कि कैसे तोबी ने उनका यूस किया अब वो उनके मरने के बाद भी उन्हें यूस कर रहा है उनके पावर्स की वज़े से इताची और नागाटो नारूटो और किलर बी से मिलते हैं नारूटो से ये जानने के बाद किसास के अकासु की जॉइन कर चुका है और तोबी के साथ मिलकर हिडन लीफ पर हमला करने वाला है इताची नारूटो के अंदर से अपने क्रो को बाहर निकालता है जो उसने नारूटो के अंदर मरने से पहले डाला था और खुद को रियानिमेशन जूसू के कंट्रोल से फ्री कर लेता है जिसके बाद इताची नारूटो और बी के साथ मिलकर नागाटो से लड़ता है नागाटो चिवाकू टेंसे की मदद से तीनों को मारने की खोशिश करता है पर इताची नारूटो और बी अपने कंबाइन अटैक से नागाटो के अटैक को रोक लेते हैं जिसके बाद इताची अपने सूजानों के तोट्सू का बलेड से नागाटो के सोल को रियानिमेशन जूट्सू से फ्री करवा देता है नारूटो इताची से उसके क्रो के बारे में पूछता है इताची नारूटो को बताता है कि उसने जिस क्रो को नारूटो के अंदर डाला था वो उसकी हेल्प करता सासके को रोकने में उस क्रो के पास शिजूई की आँख थी जो सासके के मांगे क्यों शारिंगन को देखकर रियाक्ट करता क्योंकि उसे भरोसा था कि इताची के मरने के बाद सासके उसकी आखों को इंप्लैंट करेगा और सासके को बिना कुछ पता चले वो उसे शिजूई के गेंजूसू को तो अमासुकामी में डाल देता जिससे सासके हिडन लीव को बचाने के लिए सोचने लगता जिसके बाद इताची क्रो और शिजूई की आखों को अमतराजों से जला देता है ताकि शिजूई की आख किसी गलत इंसान के पास ना चला जाए और नारूटो से कहता है कि उसे शिजूई की आखों की जरुवत नहीं है क्योंकि नारूटो की सोच शिजुई की तरह ही है जिसके बाद इताची रियानिमेशन जूसू के यूजर को रोकने के लिए वहाँ से चला जाता है रास्ते में इताची को सासके मिलता है सासके इताची से धेर सारे सवाल करने लगता है पर इताची उसे कोई जवाब नहीं देता है सासके और इताची जूसू कास्टर के पास पहुँचते है सासके को लगता है कि कास्टर औरोची मारू है पर वो काबुतो होता है काबुतो से ये सुनकर कि तोबी ने सासके को यूस किया सासके घुसे में काबुतो को मारने के लिए अटेक करता है पर इताची सासके के अटेक को रोग लेता है और बताता है कि अगर रियानिमेशन जूटसू को बंद करना है तो काबुतो को गेंजूसू में डालना ही लास्ट आप्शन है इताची सासके को कहता है कि वो काबुतो को रोकने में उसकी हेल्प करे जिसके बाद वो सासके को कुछ बताएगा सासके मान जाता है काबुतो को गेंजुसू में डालने के लिए इताची सासके को उनके बच्पन के मिशन के बारे में याद दिलाता है और सासके को वैसा ही करने कहता है इताची सासके को इजनागी और इजनामी के बारे में बताता है सासके और इताची काबुतो को इजनामी गेंजूसू में डाल देते हैं जिससे वो तभी बहार आ सकता है जब वो अपने एक्शन्स और थौट को बदलेगा ऐसा करने के बाद इताची काबुतो को फिर से एक गेंज जुसू में डाल देता है और उसे हैंसाइंस परफॉर्म करवाता है जिससे री एनिमेशन जुसू बंद हो जाए इस दोरान सासके इताची से कहता है कि वो इताची के नाचाते हुए भी लीव विलेज के हैट्स को कभी माफ नहीं करेगा और लीव विलेज पर अटैक करेगा इताची बिना कोई रिस्पॉंस दिये सासके को सुनता है सबी reanimated shinobi free होने लगते हैं और इताची मुड़कर सासके की तरफ बढ़ता है और उसे head bump देता है और जाने से पहले सासके को अपने memories दिखाता है कि उसने अपने clan को क्यों मारा इताची मादरा और डांदो से मिली information को सच बताते हुए सासके को अपने side की story दिखाता है और सासके को एक आखरी good bye करते हुए उससे कहता है कि उससे सासके से माफी नहीं चाहिए और अब इसके आगे सासके जो भी करना चाहे कर सकता है पर इताची उससे हमेशा प्यार करेगा इताची की reanimated body टूटने लगती है और उसका soul pure world चला जाता है बात करें इताची की legacy की तो इताची की आखों ने सासके के लिए बहुत important role play किया जिससे सासके को eternal मांगे कियो शारिंगन मिला और आगे उसे रिनेगान भी मिला जो कागुया को seal करने में सासके के काम आता है तो दोस्तो ये थी कहानी इताची उचीहा की नारुटो और नारुटो शीफू डेंस है अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें ऐसी और भी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर दिखाएं वीडियो के अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को सरूर आउन करें तब तक के लिए बाई मिलते हैं अगली वीडियो में